हेलो दोस्तों, आपका स्वागत है आपके अपने चैनल Balakgyan में। दोस्तों आज हम आप लोग के लिए biology के तेरह चैप्टर लाए हुए हैं, ठीक है। ये सारे के सारे क्वेश्चन इंपॉर्टेंट हैं, इसलिए आपसे रिक्वेस्ट है कि अंत तक वीडियो देखिएगा। तो चलिए शुरू करते हैं। पहला क्वेश्चन है कि प्रतिजैविक प्रतिरोधी जीवाणु का प्रादुर्भाव इनमें से किसके उदाहरण है? तो इसका सही जवाब हो जाएगा सी। अगला क्वेश्चन है, कीट परागित पुष्प तथा परागणकर्ता में किसका प्रकार का संबंध है? तो बताइए, इसका सही जवाब हो गया बारह दो के ए। अगला क्वेश्चन है, निम्न में से अकार्बनिक पदार्थों का प्रयोग करते हैं? तो तीन का सही जवाब हो जाएगा ए, स्वपोषी। अगला क्वेश्चन है, अत्यधिक निक्षलन के फलस्वरूप एफ ई तथा ए एल धानी मुद्रा कहलाती है, यानी कहने का मतलब लोहा और एल्युमिनियम धानी मुद्रा कहलाती है। तो चार का सही जवाब हो जाएगा ए, लेटेराइट। अगला क्वेश्चन है, आयु संरचना का ज्यामितीय निरूपण किसकी विशिष्टता है? तो इसकी सही जवाब हो जाएगा पांच का सही जवाब हो गया बी। अगला क्वेश्चन है, चरम समुदाय किस क्षेत्र में आता है? तो इसका सही जवाब हो जाएगा छह के ए, संतुलित क्षेत्र में। अगला क्वेश्चन है, किसी जाति के कार्य क्षेत्र वाला आवास इसका बनाता है, क्या बनाता है? तो सात का सही जवाब हो जाएगा डी, पर्यावरणीय निकाय। अगला क्वेश्चन है, अधिकतम वृद्धि दर पाई जाती है? आठ का सही जवाब हो जाएगा बी, एक्सपोनेंशियल अवस्था में। अगला क्वेश्चन है, निम्न में से किस आवास में मृदा सतह के दैनिक तापमान अत्यधिक बदलता है? तो नौ का सही जवाब हो जाएगा सी, राजस्थान यानी रेगिस्तान, राजस्थान यानी रेगिस्तान है, ठीक है। अगला क्वेश्चन है, विज्ञान जो आनुवांशिकी को पर्यावरण से जोड़ता है क्या कहलाता है? तो दस का सही जवाब हो गया सी, जिकोलॉजी। अगला क्वेश्चन है, सर्दियों के दौरान जंतु अक्रिय हो जाते हैं, यह कहलाता है? इसका सही जवाब हो गया बी। अगला क्वेश्चन है, ओजोन परत ओजोन परत किस प्रकार की किरणों से जैव मंडल की रक्षा करता है? तो बारह का सही जवाब हो जाएगा बी, अल्ट्रावायलेट किरणों से। अगला क्वेश्चन है, कवक मूल उदाहरण है? तो तेरह का सही जवाब हो जाएगा सी, सहजीवी संबंधी है। अगला क्वेश्चन है, अधिक लवण सांद्रता वाले क्षारीय मृदा में उगने वाले पौधे होते हैं, तो उसको क्या कहेंगे? चौदह का सही जवाब हो जाएगा बी, लवणोद्भिदी। अगला क्वेश्चन है, पौधे जो जलीय वातावरण में नहीं पाए जाते हैं वो क्या कहलाते हैं? पंद्रह का सही जवाब हो जाएगा डी, बबूल। अगला क्वेश्चन है, कौन सा पौधा मैंग्रोव क्षेत्र में पाए जाते हैं? तो सोलह का सही जवाब हो जाएगा ए, राइजोफोरा। अगला क्वेश्चन है, वायु द्वारा स्थानांतरित मृदा होती है? तो सत्रह का सही जवाब हो जाएगा डी, इओलिन। अगला क्वेश्चन है, जैव अवस्था से संबंधित सुस्पष्ट इकाई को क्या कहते हैं? तो अठारह का सही जवाब हो जाएगा डी, जीव। अगला क्वेश्चन है, किन कारणों से आबादी सदा परिवर्तनशील होते हैं? तो उन्नीस का सही जवाब हो जाएगा सी। अगला क्वेश्चन है, आबादी के अध्ययन इनमें से कारकों का जरूरी होता है। आबादी के अध्ययन करने के लिए किसकी जरूरत होती है? तो बीस के सही जवाब हो जाएगा डी, सभी की जरूरत पड़ती है। अगला क्वेश्चन है, हवा के वेग को किस यंत्र द्वारा मापा जाता है? तो इसका सही जवाब हो जाएगा ए, एनोडो एनोमोमीटर एनोमोमीटर। अगला क्वेश्चन है, ग्यारह जुलाई को मनाया जाता है। तो बाईस का सही जवाब हो जाएगा ए, विश्व जनसंख्या दिवस। अगला क्वेश्चन है, मृदभिदी अनुकूलन का उदाहरण कौन सा है? तो तेईस का सही जवाब हो जाएगा डी, नागफलनी। अगला क्वेश्चन है, मानव जनसंख्या का अध्ययन क्या कहलाता है? क्या कहलाता है? चौबीस का सही जवाब हो जाएगा डेमोग्राफी। अगला क्वेश्चन है, पौधों जो चट्टान पर उगते हैं उसको क्या कहते हैं? तो पच्चीस का सही जवाब हो गया बी, लिथोफाइट। अगला क्वेश्चन है, मॉस का पौधा शुष्क वातावरण में अपना जीवन चक्र पूर्ण नहीं कर सकता है क्योंकि? छब्बीस का सही जवाब है ए, पानी की कमी के कारण। अगला क्वेश्चन है, छिपे हुए रंध्र किसमें होती है? तो सत्ताईस का सही जवाब हो जाएगा बी, स्थलीय दृढ़ में। अगला क्वेश्चन है, वायु संरचना की रेखीय प्रदर्शन किसका लक्षण है? तो अट्ठाईस का सही जवाब हो जाएगा डी, जनसंख्या। अगला क्वेश्चन है, टीडा क्या है? तो टीडा क्या है? इसका आंसर हो गया सी। अगला क्वेश्चन है, जनसंख्या अधिक होने से क्या होता है? तो देखिए इनमें से सभी इसका डी आंसर है। अगला क्वेश्चन है, इनमें से कौन सा कीट भक्षी पौधा है? इकतीस का सही जवाब हो गया सी। अगला क्वेश्चन है, सहोपकारिता का उदाहरण है। बत्तीस का सही जवाब हो जाएगा सी, लाइकेन। अगला क्वेश्चन है, तालाब के किनारे इर्द गिर्द छिछला पानी के क्षेत्र को क्या कहते हैं? तो तैतीस का सही जवाब हो जाएगा ए, लिटोरल जोन। अगला क्वेश्चन है, जैव अवस्था में सबसे अस्पष्ट इकाई क्या कहलाती है? तो चौंतीस का सही जवाब हो जाएगा डी, जीव कहलाती है। अगला क्वेश्चन है, लाइकेन किसका समूहन है? तो पैंतीस का सही जवाब हो जाएगा बी, शैवाल और कवक का। अगला क्वेश्चन है, पौधे जो चट्टानों पर उगते हैं क्या कहलाते हैं? तो छत्तीस का सही जवाब हो जाएगा बी। अगला क्वेश्चन है, कीटभक्षी पौधे कीटों को खाता है। सैंतीस का सही जवाब हो जाएगा डी, नाइट्रोजन के लिए खाता है। अगला क्वेश्चन है, जीरोफाइटस में होते हैं क्या होते हैं? तो अड़तीस का सही जवाब हो जाएगा डी, इनमें से सभी होते हैं।